दिल्ली में जितने भी बच्चे हैं उन सब बच्चों को मैं अपना बच्चा मानता हूं जितने भी दिल्ली के लोगों के बच्चे हैं गरीबों के बच्चे हैं अमीरों के बच्चे हैं मिडल क्लास के बच्चे हैं उन सब को मैं अपना बच्चा मानता हूं और मैं चाहता कि सभी दिल्ली के सभी बच्चों को अच्छी से अच्छी शिक्षा मिलने चाहिए गरीब का बच्चा हो चामीर का बच्चा हो सब को अच्छी से अच्छी शिक्षा मिलने चाहिए कई लोग ऐसे हैं जिनको भगवान ने साधन दिये हैं वो अपने बच्चों को विदेशों में पढ़ाई करने भेजते हैं हम चाहते हैं कि हमारे गरीबों के मिडल ग्लास के बच्चों को भी विदेशों जैसी अच्छी से अच्छी शिक्षा मिले अब सब बच्चे तो विदेश जा नहीं सकते तो हमने दिल्ली में स्कूल अच्छे कर दिये अब हम अपने सरकारी स्कूलों के टीचर्स को विदेशों में ट्रेनिंग के लिए भेज रहे हैं वो वहाँ पे दुनिया की बेस्ट ट्रेनिंग लेके आएंगे हम उने फिनलेंड भेज रहे हैं फिनलेंड दुनिया का वो देश माना जाता है जहां सबसे दुनिया में सबसे अच्छी शिक्षा फिनलेंड में दी जाती है तो हम दिल्ली के सरकारी स्कूलों के टीचर्स को फिनलेंड भेज रहे हैं से वह ट्रेनिंग लेके आएं और हमारे सरकारी स्कूलों में हमारे बच्चों को शिक्षा दें अभी तक हजार से ज्यादा टीचर्ज की और प्रिंसीपल्स की हम विदेशों में ट्रेनिंग करा चुके हैं अब लगबग तीज के करीब ऐसे टीचर्ज या प्रिंसीपल्स को भीजना था हमें, LG साब ने ओर्डर कर दिया कि ये फिनलेंड नहीं जाएंगे, और देखो अगर इनको इंडिया में कहीं ट्रेनिंग करा दो, ये तो ठीक नहीं है, ये तो बिलकुल गलत है, LG साब को क्या प्रॉबलम है, दिल्ली के लोगों की चुनिवी सरकार, दिल्ली के बच्चे, दिल्ली के लोगों का टैक्स का पैसा, दिल्ली के लोगों के पैसे से उनको टीचर्स को ट्रेनिंग के लिए भेज रहे हैं, LG साब क्यों रोकने वाले कौन होते हैं, LG साब क्यों रोक रहे हैं, टीचर्स की ट्रेनिंग को, मुझे बहुत बहुत ज़्यादा दु सारे जने कैमरे पे दिखा दो ये सुप्रीम कोट का ओडर है इस ओडर में लिखा है सुप्रीम कोट ने चार जुलाई दोजार अठारा को बोला था लेफ्टिनेंट गवर्नर आफ डेली हैस नॉट बीन इंट्रस्टेड विद एनी इन्डिपेंडनेट डिसीशन मेकिंग पावर ये देखो इसमें कैका एरियल सुप्रीम कोट ने काए है लेफ्टिनेंट गवर्नर को कोई भी स्वतंत्र निर्ने लेने का अधिकार नहीं है य ये दो बार लिखा उनको पता था एल जी एक बार में नहीं मानेंगे एक तो उन्होंने 284 नंबर पैरग्राफ में लिखा और एक उन्होंने से अगर कई सब्रीनेंट या फिस देश का यह नहीं मानता झ Denise के अंदर ना जंतनघर समविधान बचेगा हमें बेहुद दुख है कि आज हम सब लोगों ओ दिल्ली और मुख्य-मंत्री का दिल्ली के चुनहें विधाया को LG हाउस मार्च करके कोई बड़ी चीज के लिए नहीं जाना पड़ रहा है मत्र इस चीज के लिए जाना पड़ रहा है कि LG साब हमारी शिक्षकों को Finland ट्रेनिंग के लिए जाने दो उनको मत्रों को अगर दिल्ली का चुनावा दिल्ली के दो करोड़ लोगों ने वोट डाल के अपने मुख्य मंत्री को चुना सतर में से बासट सीट दी वो मुख्य मंत्री अगर अपने शिक्षकों को Finland ट्रेनिंग नहीं भेज सकता तो फिर क्या फाइदा है इसे चुनाव का और क्या फाइदा है जन्तंतर का अभी हम सारे जा रहे हैं और मैं अमीद करता हूँ कि LG साब को अपनी गलती का एसास होगा और वो शिक्षकों को ट्रेनिंग के लिए जाने दे बहुत सारे काम इन दिनों में LG साब ने जैसे मैंने अभी आपको दिखाया LG साब ने दिली में योगा क्लासेज रोक दी बताओ योगा क्लासेज रोकने से LG साब को क्या फाइदा हुआ 17,000 लोग डेली योगा करते थे मैं उनको फ्री में योगा कराता था LG साब ने अफसरों को बोल के दिली के सारे महला क्लिनिक्स की सारी payment रुकवादी, दवाईयां रुकवादी, टेस्ट रुकवादी, डाक्टरों की तंखा रुकवादी, महला क्लिनिका रेंट रुकवादी, महला क्लिनिका बिजली का बिल रुकवादी दिल्ली जल बोर्ड की सारी पेमेंट्स रुकवा दी इस बार हम चाहते थे 24 घंटे पानी और यमना की सफाई के ओपर मिशन मोड में काम करना तो हमने कई कोई कोई पेमेंट नहीं होने डिल्ली जल बोर्ड की साब ने डीटीव से के बसमार्शल जो हमने महिलाओं की सुरक्षा थां से बसमार्शल débarto gleडीनु ने पता नहीं कितने सारे काम 나서 हिसाब ने हो यहाने तो यह सुपरीम कोडू के Pasके बास जा रहे हैं और मैं उमीद करता हूं कि युद्य साफ सुपरीम को मेरी एपील LG साब से एकी एपील है सम्विधान को माने सुप्रीम कोर्ट के और को माने जब मैं पर्सों मिला कहते हैं यह सुप्रीम कोड की राय है मैं LG साब से काऊँगा एक अच्छा एड्वाइज लठें जो समविधान समझता हो और जो Constitution और Supreme Court को समझता हो LG Supreme Court के order Supreme Court की राय नहीं होती है Supreme Court के order सब के उपर बाद्धे होते हैं